जय हिंद मेरे दोस्तों, आज हम prashnavali 3.5 का एनसीईआरटी बुक टेंथ क्लास का प्रश्न क्रमांक टू का भाग नंबर टू को इस video के अंदर हम लोग सॉल्व करेंगे। यदि आपको video समझ में आए, अच्छा लगे तो एक लाइक करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। तो देखिए इस प्रश्न को कैसे हम लोग हल करेंगे। प्रश्न कह रहा है कि के के किस मान के लिए निम्न रैखिक समीकरणों के युग्म का कोई हल नहीं है। ठीक है, इसमें क्या कहा है, इसमें कुछ कंडीशन कहा रहा है। कंडीशन क्या कहा है कि सबसे पहले तो के का मान इसमें हमको ज्ञात करने के लिए कहा। फिर इसके बाद क्या कह रहा है, कोई हल नहीं है इस माध्यम से, कोई हल नहीं है इस माध्यम से हमको के का मान ज्ञात करना है। तो देखिए कोई हल नहीं है तो इसके लिए कंडीशन क्या होता है, तो यहाँ हम देख लेते हैं। कुछ सूत्र लिखा हुआ है कि ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे बी टू बराबर नहीं है सी वन बटे सी टू का। तो ये कोई हल नहीं है, यही कंडीशन कहता है। ठीक है, इस कंडीशन के माध्यम से हम क्या करेंगे, इस प्रश्न को हल करते हैं। तो आइए अब video में लगातार बने रहेंगे। तो यहाँ हल लिख लिए हैं, लिखेंगे सबसे पहले क्या, रैखिक, रैखिक समीकरणों, रैखिक समीकरणों के युग्म से। ठीक है, इसका सबसे पहले तो व्यापक, व्यापक रूप क्या होगा ये सबसे पहले हम जानेंगे। ठीक है, ये जो समीकरण दिया हुआ है ये समीकरण का व्यापक रूप होता क्या है, तो ऐसे होगा, क्या होगा, ए वन एक्स जोड़ बी वन वाई जोड़ सी वन बराबर जीरो। फिर होता है ए टू एक्स जोड़ बी टू वाई जोड़ सी टू बराबर जीरो। ये समीकरण एक हो गया और ये समीकरण दो हो गया। ठीक है, इसका हम देख लेते हैं कि ये व्यापक रूप होता है और इसी व्यापक रूप के माध्यम से हम क्या करेंगे, A one B one C one, A two B two C two हम ज्ञात करेंगे। तो आइए देखते हैं, यहाँ ए वन जो लिखा हुआ है क्या है, एक्स से पहले है ए वन, और बी क्या है, यहाँ वाई से पहले बी वन लिखा हुआ है। तो इसी तरह से ये समीकरण से हम, अ, यहाँ से ए वन बी टू ये ज्ञात करते हैं। तो क्या होगा, ए वन, अब देख लेंगे सबसे पहले ये समीकरण एक हुआ ऊपर वाले में, तो एक्स से पहले क्या है, थ्री है, तो ए वन हो गया। फिर बी वन देखेंगे तो वाई से पहले कुछ नहीं, इसका मतलब इसमें एक है तो यहाँ लिख लेंगे एक। इसके बाद सी वन, तो सी वन बराबर क्या है, देख रहे हैं यहाँ कि बराबर के बाएं साइड है, तो एक बराबर के बाएं साइड आएगा तो क्या होगा, माइनस एक हो जाएगा। फिर इसके बाद क्या लेंगे, ए टू, ठीक है, अब ए टू क्या हो जाएगा, तो ए टू समीकरण टू में देखेंगे कि एक्स से पहले क्या है, तो यहाँ है टू के माइनस एक, ऐसे है।
ठीक है, इसके बाद यहाँ पर क्या है, बी टू लेंगे तो देखिए बी टू क्या है, बी टू भी इसमें वाई से पहले क्या हो जाएगा, के माइनस एक, और सी टू कितना हो जाएगा, तो इधर हो जाएगा क्या, माइनस ऐसे टू के प्लस वन, इस तरह से ले लेंगे। ठीक है, तो यहाँ क्या हुआ, A one B one C one A two B two C two, ये सभी का मान हमको यहाँ पता हो गया। अब क्या करेंगे हम लोग, यहाँ कोई हल नहीं है। ठीक है, अब उसके माध्यम से क्या है, कोई हल नहीं। ठीक है, कोई हल नहीं, इस माध्यम से हम लोग अब चलेंगे। तो इसका सूत्र क्या होता है, ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे बी टू बराबर नहीं है सी वन बटे सी टू का। ठीक है, अब क्या करेंगे, इस माध्यम से हम इसको बैठा लेते हैं। तो ए वन का मान हो गया क्या, थ्री, इसके बाद ए टू का मान क्या हो गया, टू के माइनस वन। ठीक है, इसके बाद बराबर लिखेंगे, बी वन का मान एक है अब बटे बी टू का मान कितना है, के माइनस एक, बराबर नहीं है क्या है, सी वन, सी वन का मान माइनस एक अब बटे सी टू का मान माइनस टू के प्लस वन, इस तरह से सूत्र है। ठीक है, तो यहाँ हमको क्या करना है ना, कोई हल नहीं है, यहाँ तो के का मान निकालना है, तो के का मान हम उसी के साथ निकालेंगे जो बराबर में दिया है। ठीक है, तो इसी दोनों को हम हल करेंगे जिससे कि हमको क्या होगा, के का मान आसानी से निकल जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले क्या करेंगे, ये थ्री से ऐसे गुना करते हैं, तो थ्री में के से गुना करेंगे क्या होगा, थ्री के और माइनस के माइनस, थ्री में वन से गुना करेंगे थ्री बराबर। ठीक है, अब एक में ऐसे गुना करेंगे तो टू के और माइनस एक में एक से तो एक। अब हम यहाँ क्या करेंगे, यहाँ लिखेंगे थ्री के और यहाँ देखिए माइनस बराबर के दाएं साइड टू के है तो बाएं साइड आएगा तो क्या होगा, माइनस टू के बराबर क्या होगा, ये माइनस एक हो गया, अब बराबर के बाएं साइड माइनस थ्री तो इधर आएगा तो प्लस हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर क्या होगा, थ्री के में से टू के घटा देंगे तो क्या बचेगा, वन के, तो वन को तो लिखा नहीं जाता है तो सीधा के लिखेंगे बराबर थ्री में से माइनस एक जाएगा तो क्या होगा, टू हो जाएगा। तो यही दोस्तों के का मान जो था ना, जो हमको लाना था, और यहाँ पर फाइनली के बराबर क्या आ गया, तो टू आ गया। ठीक है, तो इसे स्क्रीनशॉट आप मार लेंगे जिससे कि आपको बाद में बनाने में काफ़ी सुविधा हो जाएगी।